जय हिंद, वंदे मातरम साथियों, स्वागत है Daily Study में। आज की इस वीडियो में बिहार पुलिस कांस्टेबल की जो नई वैकेंसी आई है इसके लिए स्पेशल सेट हम आपको कराने वाले हैं। यहाँ से आपको डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चंस फंसने वाला है। तो दोस्तों आप लोग इस सेट को मिस मत कीजिएगा, क्योंकि इसमें हम आपको बहुत ही बेस्ट लेवल का क्वेश्चंस सेट करके कराने वाले हैं। तो आप लोग देखकर ही समझ जाइएगा कि यहाँ पर क्वेश्चंस का लेवल जो है किस तरह से यहाँ पे आपको करवाया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। और आपको बता दें इस वीडियो का डिटेल्स में PDF आंसर के साथ आप लोग ज़रूर ले लीजिएगा अपना वेबसाइट पर जाकर या फिर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके, वहाँ पे आपको ये PDF जो है मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये सेट स्पेशल जो कि बिहार पुलिस के लिए है। तो पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, तिलैया बांध ये किस नदी पर निर्मित है? दोस्तों आपको बता दें, अगर आप लोग आंसर जानते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में फटाफट लाइव चैट बॉक्स में आंसर कर सकते हैं। तिलैया बांध जो है ये अपना झारखंड राज्य यहीं पर है, ठीक ना, झारखंड राज्य में है तिलैया बांध। बताइए ये किस नदी पर है? तो देखिए यहाँ पे आंसर हम आप लोग को बता देते हैं। अगर आंसर आप लोग यहाँ पर बराकर नदी को किए हैं तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर ए। देखिए आपको बता दें ये एक नदी का नाम है बराकर नदी, ठीक है। आप सोच रहे होंगे कि ये बराकर नदी कौन है, तो ये बराकर नदी जो है दामोदर नदी की सहायक नदी है, ठीक है। तो यहीं पर जो है तिलैया बांध दामोदर नदी की सहायक नदी बराकर नदी पर झारखंड के कोडरमा जिले में बनाया गया है। तो यहाँ पे आपको इसलिए इस प्रश्न को ध्यान रखना है क्योंकि झारखंड जो है बिहार का पड़ोसी राज्य है। एक ज़माने में झारखंड बिहार का ही भाग हुआ करता था, इसलिए आस पड़ोस के क्वेश्चन जो है पूछ लेते हैं बिहार पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में। और यहाँ पे एक बात बता दूं, दामोदर नदी जो है, दामोदर नदी जैसे कि मैं आपसे पूछूं कि बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है, तो आंसर आप लोग क्या करेंगे, कोसी नदी। उसी प्रकार पश्चिम बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है, यही है दामोदर नदी, ठीक है। और दामोदर नदी जो है कहाँ से निकलती है, झारखंड के छोटा नागपुर से। ध्यान कीजिएगा आप लोग, ये सब जो मैं एक्स्ट्रा चीज़ें बता रहा हूँ इसको आप लोग नोट करके चलिएगा। दामोदर नदी जो है झारखंड के छोटा नागपुर से निकलती है। और यहाँ पे आपको ये प्रश्न को ध्यान रख लेना है, तिलैया बांध जो है बराकर नदी पर झारखंड के कोडरमा में स्थित है। चलिए आगे चलते हैं। भारत और पाकिस्तान के विभाजन के बाद किस वायसराय को भारत का गवर्नर जनरल चुना गया था? क्या है प्रश्न, भारत और पाकिस्तान के जब विभाजन हुआ था उसके बाद किस वायसराय को भारत का गवर्नर जनरल चुना गया था? तब तक आप लोग आंसर कीजिए, हम थोड़ा जो है पेन का रंग चेंज कर लेते हैं, ये प्रश्न में जाकर के मिल जाता है।
तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने आंसर कर लिए होंगे। ऑप्शन यहाँ पर ए सही जवाब है, लॉर्ड माउंटबेटन। तो देखिए आपको बता दें, लॉर्ड माउंटबेटन जो है भारत और पाकिस्तान के विभाजन के बाद ये भारत का गवर्नर चुना चुना गया था, ठीक है। और ये जो है भारत के अंतिम वायसराय भी थे और स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल भी थे। तो यहाँ पे एक प्रश्न और बन जाता है कि स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो आंसर होगा आपका लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, ये लॉर्ड माउंटबेटन जो है भारत और पाकिस्तान के स्वतंत्र राज्यों के निर्माण की देखरेख की थी और ये भारत के अंतिम वायसराय और आज़ादी के बाद पहला गवर्नर जनरल थे। तो यहाँ पे आंसर क्या है, लॉर्ड माउंटबेटन। आगे चले, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद समान नागरिक संहिता को परिभाषित करता है? देखिए यहाँ पे ये YouTube पर जो है बेस्ट ये आपको सेट देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप देखिएगा बहुत सारे क्वेश्चन जो करवाते हैं चैनल पर, तो वहाँ पे क्वेश्चंस पढ़ते हैं और सीधे आंसर बता देते हैं। लेकिन हम वैसा नहीं करेंगे, हम जो है थोड़ा सा एक्स्ट्रा चीज़ें को जानते हुए चलेंगे। तो यहाँ पे प्रश्न है, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद समान नागरिक संहिता को परिभाषित करता है? मतलब इंडिया के अंदर जितने भी धर्म के लोग हैं सभी जो है समान नागरिक हैं। तो ये जो है संविधान का अनुच्छेद 44 कहता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही जवाब है, अनुच्छेद 44। तो देखिए यहाँ पे एक बात है आपको बता दूं, एक समान नागरिक संहिता क्या है? तो ये एक ऐसा नियम संग्रह है जिसमें विभिन्न धर्मों के लोगों के लिए अलग-अलग व्यक्तिगत कानूनों की अनुमति देने के बजाय सभी भारतीयों के लिए विवाह, तलाक, उत्तराधिकारी और गोद लेने जैसे विषयों को नियंत्रित करने वाले कानूनों का एक सामान्य समूह है। तो ध्यान रखिए यहाँ पर समान नागरिक संहिता जो है ये आपका अनुच्छेद 44 में है, ठीक है, संविधान के अनुच्छेद 44। तो ऑप्शन ए यहाँ पर जितने लोग बताए हैं बिल्कुल सही गए हैं। आगे चलें, बिहार में किस स्थान पर गांधी जी का पहला सत्याग्रह हुआ था? दोस्तों आपको बता दें ये सेट को बिल्कुल भी कहीं भी आपको मिस नहीं करना है। यहाँ पे आप क्वेश्चन देख लीजिए किस लेवल का हम आपको करा रहे हैं। यहाँ पर गांधी जी का पहला सत्याग्रह पूछा गया है बिहार में किस स्थान पर हुआ था, तो चंपारण आंसर कीजिए आप लोग। ऑप्शन ए यहाँ पे जितने लोग बताए चंपारण बिल्कुल सही है। तो देखिए चंपारण सत्याग्रह की शुरुआत जो है सबसे पहले हुई थी, ठीक है। और लेकिन विरोधी राउलेट एक्ट आंदोलन में पहली बार सत्याग्रह शब्द का इस्तेमाल किया गया था। और महात्मा गांधी से प्रेरित पहले सत्याग्रह आंदोलन जो है किस वर्ष बिहार के चंपारण जिले में हुई थी? वर्ष 1917। तो प्रश्न क्या बन गया, चंपारण सत्याग्रह किस वर्ष हुआ था? 1917 में, ठीक है। आगे चले, शुंग वंश की स्थापना किसने की थी?
देखिए यहाँ पे आंसर आप लोग बताइए, शुंग वंश की स्थापना की बात यहाँ पर पूछा गया है। हम आपको थोड़ा सा टाइम दे देते हैं। यहाँ पे जो है टाइमर अब हम हटा दिए हैं क्योंकि वहाँ पर जो है बहुत दिक्कत होता था टाइमर में। यहाँ पे आप जो है वीडियो को रोक भी सकते हैं। शुंग वंश की स्थापना की बात किया जाए तो आंसर होगा Pushyamitra Shunga, option number A. तो देखिए पुष्यमित्र शुंग जो है, पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की स्थापना की थी, ठीक है। और ये पुष्यमित्र शुंग जो है अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ मौर्य के सेनापति थे। तो प्रश्न क्या बन जाता है, पुष्यमित्र शुंग जो है किसका सेनापति थे? तो अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ मौर्य के, ठीक है। एक प्रश्न ये भी बन गया कि अंतिम मौर्य सम्राट कौन थे? बृहद्रथ थे। और ये पुष्यमित्र शुंग जो शुंग वंश की स्थापना की थी, इसकी राजधानी कहाँ थी? पाटलिपुत्र बिहार में। लेकिन कुछ समय के बाद जो है इसे मध्य प्रदेश के विदिशा में स्थानांतरित कर दिया गया था। तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही जवाब है, पुष्यमित्र शुंग जो है शुंग वंश की स्थापना की है। आगे चले, यह है आओ बिहार योजना, ठीक है। आओ बिहार योजना ये किससे संबंधित है? फटाफट बताइए आप लोग, अगर इस प्रश्न का आंसर जानते हैं तो फटाफट नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। आओ बिहार योजना जो है ये आपका नई औद्योगिक इकाई की स्थापना से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही जवाब है, नई औद्योगिक इकाई की स्थापना, यानी कि नया इंडस्ट्रियल यूनिट स्थापना करने की जो है ये आओ बिहार योजना है संबंधित उसी से, ठीक है। तो देखिए आओ बिहार योजना का उद्देश्य क्या है? बिहार में नई औद्योगिक इकाई और तकनीकी संस्थानों की स्थापना और निवेश को प्रोत्साहित करना है। और इस योजना के तहत जो है कोई भी व्यक्ति जिसके पास दो एकड़ या अधिक भूमि का मालिक बताते हैं और उद्योग संस्थानों की स्थापना के लिए अपनी भूमि को बेचना चाहते हैं, यानी कि इंडस्ट्री के लिए जो है अपनी ज़मीन को बेचना चाहते हैं, वे जो है अपने कलेक्टर यानी कि जिला मजिस्ट्रेट के ऑफिस में जाकर के जो है भूमि को सूचीबद्ध करा सकता है। तो ध्यान रखिए आओ बिहार योजना जो है ये नई इंडस्ट्रियल यूनिट की स्थापना करने से संबंधित है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब है, नई औद्योगिक इकाई की स्थापना। आगे चले, ओखला पक्षी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? ये है आपका Okhla birds wild life sanctuary, ठीक है। मतलब ओखला बर्ड सेंचुरी जो है ये आपका कहाँ पर है ये पूछा गया है। तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश के नोएडा। नोएडा जो है ये दिल्ली से सटा हुआ है, लेकिन ये उत्तर प्रदेश का ही एक जगह है। जगह मतलब क्यों बोल रहे हैं, ये जिला का नाम नहीं है नोएडा। नोएडा जो है गौतम बुद्ध नगर जिला में एक शहर है नोएडा, ठीक है। तो गौतम बुद्ध नगर से ज़्यादा ये पॉपुलर है नोएडा, क्योंकि ये दिल्ली से सटा हुआ है। वैसे जिला का नाम है गौतम बुद्ध नगर, ठीक है, गौतम बुद्ध नगर। तो यहाँ पर जो है ये ओखला पक्षी अभ्यारण्य किस नदी के ऊपर बना है? तो ध्यान रखिए यमुना नदी के ऊपर बना है, ठीक है। और ये जो है दिल्ली उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा पर स्थित है और 1990 में इसे उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत एक पक्षी अभ्यारण्य के रूप में नामित किया है। तो यहाँ पे ओखला पक्षी अभ्यारण्य जो है आपका कहाँ हो जाएगा? नोएडा में, उत्तर प्रदेश। आगे चले, भारत में राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस किसके जन्म और पुण्यतिथि को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है? यानी कि राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस यानी कि नेशनल डॉक्टर डे किसके बर्थडे से संबंधित है? तो यहाँ पे आंसर होगा option number C, doctor Bidhan Chandra Roy, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए विधान चंद्र रॉय जो है ये एक प्रख्यात भारतीय चिकित्सक और स्वतंत्रता सेनानी थे। अब यहाँ पे एक प्रश्न ये भी बन जाता है कि नेशनल डॉक्टर डे किस तारीख को मनाया जाता है? प्रत्येक साल 1 जुलाई को, ठीक है। तो डॉक्टर विधान चंद्र रॉय का जन्म जो है 1 जुलाई अठारह सौ बेरासी को बिहार में हुआ था, इसीलिए 1 जुलाई को जो है राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस मनाया जाता है। और ठीक है, यहाँ पे एक प्रश्न ये भी बन जाता है कि आधुनिक पश्चिम बंगाल के निर्माता किसे कहा जाता है? तो आंसर होगा यही डॉक्टर विधान चंद्र रॉय जी। तो ऑप्शन यहाँ पे सी सही जवाब है। चलिए अगला प्रश्न की ओर चलते हैं। वर्ष 1916 के प्रसिद्ध लखनऊ समझौते पर किन दो व्यक्ति के बीच जो है हस्ताक्षर किए गए थे? कौन सा समझौता है? लखनऊ समझौता। तो यहाँ पे प्रश्न एक और बन गया, लखनऊ समझौता जो है किस वर्ष हुआ है? 1916। किसके किसके बीच? बाल गंगाधर तिलक और मोहम्मद अली जिन्ना के बीच। तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब है, बाल गंगाधर तिलक जी और मोहम्मद अली जिन्ना। तो देखिए लखनऊ समझौता जो है वर्ष 1916 के दिसंबर महीने में लखनऊ में आयोजित दोनों दलों के एक संयुक्त सत्र में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच एक समझौता था। और 1916 के लखनऊ समझौते पर बाल गंगाधर तिलक और मोहम्मद अली जिन्ना के बीच हस्ताक्षर किए गए थे। तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, पृथ्वी से लगभग 10 किलोमीटर की ऊंचाई पर बहने वाली तेज पवन को क्या कहते हैं? जैसे कि ये हमारा पृथ्वी है और ठीक पृथ्वी से ऊपर 10 किलोमीटर के करीब एक तेज हवा बहती है, ठीक है ना, पवन मतलब हवा। इस हवा को जो है क्या नाम दिया गया है? पृथ्वी से लगभग 10 किलोमीटर की ऊंचाई पर बहने वाली तेज हवा को क्या कहते हैं? आंसर यहाँ पर होगा जेट धारा। क्या है? जेट धारा। ध्यान रखिए जेट धारा कहा जाता है।
चलिए आगे चलते हैं। उपग्रह, ठीक है, उपग्रह सोलर मैक्स द्वारा किस तारे की निगरानी की जाती है? उपग्रह सोलर मैक्स द्वारा किस तारे की निगरानी की जाती है? आंसर होगा सूर्य, यानी कि सन की। तो देखिए आपको बता दें, सूर्य की निगरानी जो है उपग्रह सोलर मैक्स द्वारा की जाती है। किसके द्वारा की जाती है सूर्य की निगरानी? उपग्रह सोलर मैक्स द्वारा, ठीक है। सोलर मैक्सिमम मिशन सैटेलाइट, इसे सोलर मैक्स के नाम से जाना जाता है और इसको जो है 14 फरवरी 1980 में लॉन्च किया गया था। अब यहाँ पे एक प्रश्न और बन जाता है कि चंद्रमा पर उतरने वाला पहला मानव मिशन कौन था? तो ये था आपका अपोलो 11, अपोलो 11। ये किसका था ये मिशन? संयुक्त राज्य का, ठीक है, संयुक्त, संयुक्त राज्य अमेरिका का। तो ध्यान रखिए, सूर्य का जो है निगरानी कौन करता है? उपग्रह सोलर मैक्स। आगे चले, केंद्र के चारों ओर सूर्य और सौर मंडल की कक्षीय चाल क्या है? केंद्र के चारों दिशाओं में जो है सूर्य और सौर मंडल की कक्षीय चाल पूछा गया है, स्पीड बताइए फटाफट। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही जवाब होगा, 250 किलोमीटर प्रति सेकेंड जो है आपका आंसर होगा। तो देखिए केंद्र के चारों ओर सूर्य और सौर मंडल की कक्षीय गति जो है 250 किलोमीटर प्रति सेकेंड है। और यहीं पे एक प्रश्न और बन जाता है कि सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की कक्षा की गति कितना किलोमीटर प्रति सेकेंड है? तो आंसर होगा 30 किलोमीटर प्रति सेकेंड। चलिए आगे चलते हैं। भारत के तीसरे राष्ट्रपति कौन थे? जैसा कि आप लोग जानते हैं भारत के पहले राष्ट्रपति, अगर मैं आपसे पूछता तो आंसर तुरंत कर देते डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या पूछा गया है? भारत के तीसरे राष्ट्रपति। तो यहाँ पे आंसर जो है बी नंबर होगा, डॉक्टर जाकिर हुसैन जो है भारत के तीसरे राष्ट्रपति थे और पहला जो है आपका डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे जो कि बिहार से ही थे। तो यहाँ पे आंसर कीजिए डॉक्टर जाकिर हुसैन। एक प्रसिद्ध प्रदूषक फ्लाई एश, क्या है फ्लाई एश? जैसे हिंदी में राख कहते हैं किसी भी चीज़ का जला हुआ, लकड़ी कोयला वगैरह से जला हुआ चीज़ों को जो है क्या कहते हैं? राख। तो ये जो है राख किसके द्वारा उत्पादित होता है? इन ऑप्शंस में से देख करके बताइए। ये राख जिसे कि फ्लाई एश कहा जाता है, ये किसके द्वारा उत्पन्न होता है? तेल रिफाइनरी, उर्वरक संयंत्र, सीमेंट कारखाना या फिर ताप विद्युत संयंत्र। तो आंसर होगा thermal power plant. Thermal power plant को हिंदी में जो है ताप विद्युत संयंत्र कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही जवाब होगा, ताप विद्युत संयंत्र। तो देखिए ताप विद्युत संयंत्र को जो है इंग्लिश में थर्मल पावर प्लांट कहते हैं और ये जो है कोयला और अन्य औद्योगिक बॉयलरों के दहन के कारण जो है फ्लाई एश का उत्पादन होता है, यानी कि राख का उत्पादन होता है। ये आमतौर पर जो है कोयला आधारित बिजली संयंत्रों से उत्पादित होता है। तो ऑप्शन यहाँ पर डी सही जवाब है, ताप विद्युत संयंत्र। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, स्टैचू ऑफ लिबर्टी निम्न में से किसके द्वारा संयुक्त राज्य अमेरिका को उपहार में दिया गया था? स्टैचू ऑफ लिबर्टी जो है ये किसके द्वारा संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि यूनाइटेड स्टेट अमेरिका को यानी कि यूएसए को दिया गया था स्टैचू ऑफ लिबर्टी? फटाफट बताइए। तो उस देश का नाम है फ्रांस। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर जितने लोग बता रहे हैं बिल्कुल सही जा रहे हैं। तो देखिए आपको बता दें, स्टैचू ऑफ लिबर्टी जो है अमेरिकी क्रांति के दौरान फ्रांस और संयुक्त राज्य अमेरिका के दोस्ती के प्रतीक के तौर पर फ्रांसीसी लोगों का एक उपहार था। और स्टैचू ऑफ लिबर्टी जो है ये मूर्ति अठारह सौ छियासी में संयुक्त राज्य अमेरिका को दी गई थी। किसके द्वारा? फ्रांस के द्वारा दी गई थी। और स्टैचू ऑफ लिबर्टी जो है संयुक्त राज्य अमेरिका के स्वतंत्रता और लोकतंत्र का प्रतीक है। तो दोस्तों आज जो है थोड़ा कम ही क्वेश्चंस हम आपको करा पाए हैं, इसके लिए हम आपसे माफ़ी चाहते हैं। अगले दिन जो है हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस कराएंगे, मिनिमम हम आपको 50 क्वेश्चंस कराएंगे फुल सेट तैयार करके। और यहाँ पे एक ज़रूरी सूचना, बिहार पुलिस कांस्टेबल के लिए स्पेशल जो है अब यहाँ पे इस वेबसाइट को बहुत तरीके से जो है बेस्ट तरीके से अपडेट कर दिया गया है। इस वेबसाइट पर जरूर जाइए, W W W dot daily study dot co dot in. इस वेबसाइट पर आपको बिहार पुलिस कांस्टेबल के लिए आपको फुल प्रैक्टिस सेट के साथ साथ आपको यहाँ पर चैप्टर वाइज क्वेश्चंस अभी बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको मिलेंगे, क्योंकि अभी हाल ही में जो है इस वेबसाइट पर अपडेट किया गया है चैप्टर वाइज क्वेश्चंस। तो आप लोग ज़रूर लगाइए बिहार पुलिस कांस्टेबल के लिए। और आप लोग PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो वो भी जो है आप इस वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं, W W W dot daily study dot co dot in, या फिर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या तो आप इस वेबसाइट पर जरूर जाइए। और आपको बता दें, जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल आइकन को क्लिक करने के बाद ध्यान रखिएगा ये ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करके रखना है। और जो है आपको इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना है और अंत में अपने दोस्त के साथ जो है इस वीडियो को शेयर करें, या फिर आप जो है व्हाट्सएप टेलीग्राम ग्रुप में इस वीडियो को शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।